नमस्कार, आज गणेश चतुर्थी है तो आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और भगवान श्री गणेश माँ लक्ष्मी और माँ सरस्वती के बहुत निकट हैं और हम सब के जीवन में, आपके, मेरे, हमारे अपनों के जीवन में, हम सब के जीवन में माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी और श्री गणेश जी का आशीर्वाद सदैव बना रही, उनका साथ सदैव बना रही, यही कामना है। और इसी कामना के साथ में शुरू करते हैं आज की बात। बात ये कि PunyaShlokKathaAhilyaBai शो में अब हमने देखा कि पाटिल को गिरफ्तार कर लिया गया है, उसे सजा सुना दी गई है और अब दरबार से बाहर की बात होती है जो ये कि देवी Ahilya कह रही होती हैं उन साहूकार से पीड़ित गरीब किसान को और उनकी बेटी मंजुला, उनकी माता को कि अब आप किसी भी पाटिल या किसी दूसरे किसी साहूकार के कर्जदार नहीं हैं, आप कर्जदार हैं Malhar rao holkar सरकार के। और आपको अब अपनी सुविधा के अनुसार आप जो भी कर्जा है, जितना भी हो, जब भी हो, आप चुकाते रहिएगा। चुकाना अवश्य है, मगर अपनी सुविधा के हिसाब से आप जितना हो जब भी हो चुकाते रहिएगा। और कभी भी कोई भी आपको इस संबंध में परेशान नहीं करेगा, किसी तरीके का दबाव नहीं डालेगा। और तब वो किसान किसी भी किसी भी दूसरे इंसान की तरह जो कर्ज मुक्ति की आशा जिसको लग रही है, एक तरफ से मुक्ति ही हो गई है इतनी बड़ी पीड़ा से, और इसे जो डर था उससे भयमुक्त वो हो गया है। तो वो कहता है देवी Ahilya को कहता है कि हमने सुना था कि मालवा में न्याय होता है और अब देख भी लिया देवी Ahilya. और वो भगवान से प्रार्थना करके कहता है, उनको आशीर्वाद स्वरूप कहता है कि आपके दरबार में सदैव न्याय होता रहे, इसी तरीके से प्रजा खुश रहे और आप न्याय करते रहें, आप न्याय करते रहें। और अब यहाँ पर एंट्री होती है द्वारका साहेब की, जो रंग में भंग डालने का काम करती है और कहती है कि देवी Ahilya का या रानी, छोटी रानी का ये दरबार नहीं है, ये दरबार है बड़े सूबेदार जी का और वो आ चुके हैं। और Rani ahilya तो सिर्फ उसकी संभाल कर रही थी, केयर टेकर का काम कर रही थी। और अब वो आ चुके हैं तो जितनी भी कार्यवाही हुई है दरबार की वो पुनः होंगी और पाटिल का मामला भी फिर से दरबार में लाया जाएगा, दोबारा से उसके ऊपर जो है कार्यवाही होगी, फिर से सारे मुद्दों पर प्रकाश डाला जाएगा, तो गवाहों की पेशी भी बाद से होगी, तब देखते हैं क्या फैसला होता है। और देवी Ahilya तो सिर्फ संभाल कर रही थी, ये मत सोचिए कि ये फैसला दे चुकी है। अब यहाँ पर वो गरीब किसान फिर से चिंतित हो जाता है और देवी Ahilya कुछ सोचती है। हालांकि वो ये नहीं सोच रही होंगी कि Malhar rao holkar सरकार अपना फैसला बदल देंगे, वो ये नहीं सोच रही है। और देखिए यहाँ पर द्वारका बाई साहेब ये एहसास कराना चाहती है प्रजा से, प्रजा के लोगों को कि देवी Ahilya, Rani ahilya तो सिर्फ और सिर्फ संभाल कर रही है, वरना उसका कोई अपना वजूद नहीं है। अब देखिए यहाँ पर मेन बात यह कि देवी Ahilya ने अपना फैसला सुना दिया, मगर गुन्नू जी या उनके पिताजी तो कुछ आपत्ति करें समझ में आता है, द्वारका बाई साहेब इस तरीके से व्यवहार कर रही हैं ये समझ में नहीं आता। और वो ये कहती हैं कि फिर से फैसला होगा और वो आ चुके हैं, मतलब अकड़ दिखाती हैं कि हाँ वो आ चुके हैं। और Malhar rao holkar सरकार जैसे उसकी हर बात मानते हैं, जैसे बचपन में होता था ना, जब दो भाई बहन या मतलब कोई भी आपस में भाई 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 बहन जो भी लड़ाई करते रहते हैं खेल कूद में, तो वो कहते हैं, एक दो कहते हैं अच्छा मम्मी को बताऊंगा, हाँ हाँ मम्मी को बताऊंगा।
दूसरा कहेगा हाँ हाँ ठीक है ठीक है, बता देना बता देना, मैं ही पापा को बताऊंगा, हाँ तूने यूँ किया था। मतलब इस तरह की बातें द्वारका बाई साहिब भी ऐसी ही बात कर रही है कि हाँ Malhar rao holkar सरकार आ गए हैं और वो आ चुके हैं तो फैसला भी वही लेंगे। मतलब जैसे द्वारका की बात तो मुकर ही नहीं सकते। और क्या बात है भाई, क्योंकि यही बात तो वो गौतम भाई साहब के सामने जाकर कहती हैं कि फैसला उनको करने दो, देवी Ahilya को रोक दो फैसला करने से, Malhar rao holkar सरकार ही फैसला करेंगे, जिसको न्याय के देवता मानती हैं दुनिया। मतलब प्रजा कहती है वो तो अन्याय कर ही नहीं सकते, अपने बेटे के साथ जिसने मतलब न्याय इतना किया कि उसको इतनी बड़ी सज़ा दे दी, तो प्रजा के साथ तो न्याय होना ही था। तो वहाँ भी वो गौतम भाई साहिब को भी कहती है कि उनको आने दो, और यहाँ पर कहती है देवी Ahilya से कि फैसला बदला जाएगा, चिंता मत करो, वो आ चुके हैं। किस बात की धौंस दिखाती है वो समझ में नहीं आ रहा। सिर्फ इतनी कि वो एक बेटी के पिता भी हैं, सच्चाई है बेटी के पिता है, बहुत कुछ सोचना पड़ता है। और एक बात कहना चाहूँगा यहाँ पे कि कर्ज मुक्त जनता, मतलब कर्ज मुक्त हो या उसके भाई चुकाने का भय ना हो और धीरे धीरे चुका सकें, ऐसा कुछ हो कि कर्ज मुक्त जनता हो और एक जवान बेटी का पिता या माता अनिद्रा की बीमारी से दूर हो, मतलब चैन की नींद सो सके, तो वो प्रदेश, वो राज्य, वो राष्ट्र मतलब स्वर्ग से कम नहीं होगा। अब बात फिर से इस पर लौटते हैं, तो यहाँ पर पता नहीं क्यों कहती है द्वारका बाई साहिब ये बातें। एक तो सिर्फ ये कि वो बेटी के पिता हैं Malhar rao holkar सरकार, बेटी के ससुराल में बेटी खुश रहे इसलिए वो करते रहेंगे, मतलब उनकी इतनी बातें पता है कि गलत लोग हैं तो उनका साथ क्यों देंगे, मगर देंगे, चलो मान लिया देंगे नहीं देंगे। द्वारका बाई साहेब इतनी मतलब पूरे तगड़े वाले आत्मविश्वास से है कि हाँ मेरी बात तो टाल ही नहीं सकते, ऐसा क्यों है? अब तक मैं सोचता था कि सिर्फ देवी Ahilya ठीक है गरीब घर से है, गौतम भाई गरीब घर से है, सिर्फ जो है द्वारका बाई साहिब यहाँ पर ठाकुर की बेटी है इसलिए भी हो सकता है, कुछ उनकी बेटी सीता है तो एक बेटी का पिता होने के नाते भी हो सकता है, मगर यहाँ पर अब तो जो ओवर कॉन्फिडेंस दिखा रही है ना द्वारका बाई साहिब, वो थोड़ी शंका पैदा करता है। हालांकि मुझे तो ये लगता है कि सज़ा पाटिल की बढ़ाएंगे Malhar rao holkar सरकार आने के बाद में, बल्कि कर्ज उनको देने चुकाने की आवश्यकता ही नहीं, उनको जो है संपत्ति में, पाटिल संपत्ति में कुछ ना कुछ हिस्सा देंगे उस किसान परिवार को, मेरे ख्याल से तो ये है। लेकिन अगर सज़ा बढ़ाने के बजाय कम की जाती है तो चिंता का विषय है, मतलब तो मेरी समझ से Malhar rao holkar सरकार बाहर है, वरना अब तक जितना मैं समझा हूँ तो सज़ा वो बढ़ाएंगे ही, और द्वारका बाई साहिब यहाँ पर बस दांत पीस के रह जाएगी और कुछ नहीं कर पाएगी।